कि मैजिक मसाजर इसके अंदर डिफरेंट टेप के सेवन अटाइच्मेंट्स होते हैं बॉडी मसाज के लिए और फैट रेडिउस के लिए इसका मैं आपको डेमो करके दिखाऊंगा अभी कि स्कार्थ और अटाइच्मेंट्स किस तरह लगाते हैं यह भी देख लिए इसको पुशीं करतेवे राइट की तरफ घुमाना है और निकालते समय उड़ा घुमाते वे पाहर की तरफ निकालना पुरा इस तरह करने से पुरा इस तरह करने से पर वेंस को पुरा इस तरह बाड़ी रिलीफ हो जाएगा पर यह पर यहाश से करिए और जहना यह पर पर यहाश से करिया भी इस तरह से और इसी तरह जो है ना बैक पे भी कर सकते आपिए बैक पेंट के लिए उसकर सकते हैं बैक मसाज कर सकते हैं और जहना आप फीट पर इस तरह आप मसाज कर सकते हैं कि इस तरफ एक हाथ पर यह साइट करना है और जहना यह हाथ पर इस तरफ करना है और दूसरा अटेक्मेट आएगा आपको आईल मसाज के लिए यह जो दूसरा वाला अटेक्मेट है यह जहना आप बाड़ी पर आईल लगाके भी मसाज कर सकते हैं या बीना आईल का भी मसाज कर सकते हैं जिसम पर आपको oil, oily oil लगा सकते या तील का तेल लगा के आप बॉडी पे massage कर सकते इसका अब ये, जैसे हाथ से massage करने से क्या हो ना आपको देर से जो हो ना oil जजम होता है, अब जो हो ना इस attachment से आप बॉडी पर oil लगा के massage करने से, oil जल्दी जिसम में जज़ओं हो जाएगा और आपको पुराना सा पुराना पेन भी है तो रिलीफ हो जाएगा इसको देखे इस तरह लगाने के बाद में आप जो है ना डाइरेक्ट स्किन पर भी कर सकते आप यह और इसे भी मसाज कर सकते आप यह यह सॉफ्ट हैगा आपको करने का है तो आपको जहने यह जो सद्वार इसको इसे मूव कर लीजी है अब हांकर सकते आप यह डरेक्ट इस्कीन के उपर आप सच करें तो आपको जहने जल्दी जrythum में जज़म हो जाएगा चैय सद्सूब इस तरह कर सकते हैं और जहना शोल्डर पे कर सकते हैं और जहना नेक पे कर सकते हैं नेका दर्द है तो कि इंशालना चले जाएगा आपको तीसरा अटाइच्मेंट आएगा आपको एक्यू प्रेशर का आएगा यह यह गोल्ड कलर का आपको तीन जगा पर यूज में आएगा आपको यह हाथ पर आएगा फैट रडूस के लिए आएगा और गर्दन के नीचे स यहां से पांच इंच जहां से आक को जैणा यहां के आट से पोलंट जो एदा करना है हाथ के इस तरह करने से किया होता है एक्यूद करता وأp आप थोड़ी सी देर करिए आप हाथ पुरा हाथ आपका एकदम रिलीफ हो जाएगा सुकुन दिखेगा आपको एकदम और इसी तरह यह अट्रमन आपको फैट रिडूस के लिए यूज कर सकते हैं रेगलर आप पांच मिनिट करने से क्या होता आपको इंटर्नली आपके फै आपको वन मन में 3-4 गेजी पैट करेगा आपके अगर इसके बाद यह वाला जो अटाइजमेंट आएगा आपको यह बोन्स पर कहें पर दर्ध है जैसे नीपेंड है आपको नी का दर्ध है कहें पर भी आपको जहना बोन्स की जगा पे इसका मसाज कर सकते हैं एकदम अटाइच्मेंट यह इस तरह लगाई आप यह लगाने के बाद में डैरेक्ट स्कीन पर आप इसको इस तरह मसाज करिए खुटने के सरोर्णिंग एरिये में आपको जहना दर्ध में आरामी मिलेगी हो यह कहीं पर भी बोन्स पर इसको मसाज कर सकते हैं यह जो अटाइच् करना है अराम मिलेगा इससे आपको स्पनल कॉट पर यह जो अटाइच्मेंट आएगा आपको हेड मसाज के लिए आएगा सरपे जहना खोपरे का तिल लगा के आप मालिश करिए एकदम आपको रिलीफ हो जाएगा आपको यह से लगा दीजिए जहना हेड़ पर मसाज कर सक किया है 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 और लगा कि मसाज करने से आपको बहुत ही आराम मेलेगा सरधर्द है तो भी सरद का भी आराम हो जाएगा यह जो आटेटमेट आये गासे आटेटमेंट है इस इलबर कलर क यह ना यह है को तलोड पर मसाज करने से क्लो तो आपको सुजन जएगा और कि ना सुजन है तो सुजन जाएंगी जीच चुमटियां भढ़ जाती चुमटियां का प्रप्लम है तो शॉलो जाएगा और रात में सोते समय पायर पखड़ लेता वह प्रप्लम में आप तो शॉलो जाएगा इस तरह आपको त परमएपे मसाज करना आप तरह करने से आक्टिवेट करता आपको इस तरह करने से जो है ना ब्लेट सर्कुलिशन को इंपरो करता हील पेंड भी जाएगा स्वेलिंग भी जाएगी और जहना अराम मिलेगा आपके यह अटाइच्मेंट लगाने के बाद एक्टिप्रेशर का अटाइज्मेंट लगाने के वाद ने यह अटाइज्मेंट लगा किया मसाज करिए फिर से झार इसे अटाइज्मेंट लगाने के वाद किया मसाज किया मसाज करिए भाद कर देल लगार को अटाइज्मेंट लगाने के वादाज।